नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। साथियों, स्कूल और कॉलेज को खोलने को लेकर आज की ताज़ा अपडेट आपके सामने लेकर आया हूं। वीडियो लास्ट तक पूरा देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि स्कूल और कॉलेज को खोलने को लेकर क्या अभी की स्थिति है। पहले बात कर लेते हैं, ये परेशानी है बड़ी, बच्चों के संकट की घड़ी। ऑनलाइन पढ़ाई में विद्यार्थियों का नहीं लग रहा है मन, चिड़चिड़ापन, आंखों में दर्द, सिर भारी होना, यानी कि ये तमाम समस्याएं हो रही है। अगर आप भी इन समस्याओं से जूझ रहे हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो आपके लिए उपाय यह है कि आप बीच बीच में थोड़ा रेस्ट लें, क्योंकि ये अभी एक नया ट्रेंड आया है, इसके हम आदी नहीं हैं ऑनलाइन पढ़ने के। कोरोना काल में आदत बदलने में भी टाइम लग रहा है, इस कारण आपको ये समस्याएं आ रही है। सबसे पहले मेरी बात आपके स्वास्थ्य को लेकर थी। अब बात करते हैं स्कूल और कॉलेजों खोलने को लेकर सरकार का क्या स्टैंड है। सबसे पहले एक बात करते हैं सरकारी स्कूलों को लेकर। सरकारी स्कूलों को खोलने का क्या औचित्य है? साथियों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि भारत सरकार 31 जुलाई से पहले गाइडलाइन जारी करने वाली है और वो मैं आपको इस चैनल पर बताने वाला हूँ स्कूल और कॉलेज खोलने की सटीक जानकारी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस सरकारी स्कूलों को खोलने का अभी औचित्य क्या है? इस रिपोर्ट के अंदर सरकार ने कहा है कि सरकारी विद्यालयों के अध्यापक भी कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। ऐसे में सरकार की तरफ से क्या सुविधाएं देगा? प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज करवाना मतलब अपनी ज़मीन जायदाद को बेचना है। ऐसे में सरकार को ये समझना चाहिए कि इनका संक्रमण कैसे रोका जा सकता है। इसी दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए जो कार्यालय खोलने आवश्यक नहीं है उनको बंद ही रखना चाहिए। साथियों, सरकार ने कहा है कि सरकारी स्कूलों के अंदर अभी सुविधाएं नहीं है, ना ऑनलाइन पढ़ाई की है, तो उन्हें तो अब खोलना चाहिए, लेकिन सरकारी टीचर अभी बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर पॉजिटिव आए हैं, तो अभी सरकारी स्कूल नहीं खुलने वाले हैं, ये सरकार ने कहा है। अब आखिर में बात कर लेते हैं पूरे भारत सरकार की तरफ से संपूर्ण भारत के लिए क्या खबर है। स्कूल खोलने को लेकर अनिर्णय की स्थिति में है ज़्यादातर राज्य। जी हाँ साथियों, आज की ऑफिशियल खबर है अखबार की, आपको शायद स्पष्ट दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन मैं आपको पढ़कर दिखा देता हूँ। स्कूलों को खोलने को लेकर हरियाणा, बिहार, दिल्ली ने हामी भर दी है। इन राज्यों ने कहा है कि अगस्त के अंदर स्कूल हमारे यहाँ खोल दीजिए। तो दिल्ली, हरियाणा और बिहार के अंदर अगस्त में स्कूल खुलने वाले हैं। जी हाँ साथियों, अगस्त महीने में स्कूल खुल जाएंगे इन तीन राज्यों के अंदर। बाकी राज्यों के अंदर स्कूल नहीं खुलने वाले हैं। वहाँ कब खुलेंगे वो मैं बात आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। एक अलग ही गाइडलाइन आई है बाकी राज्यों के अंदर स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस है।